नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों आज जो पौधा आप लोगों सामने लेकर आया हूँ यह एक जंगली पौधा है इसे मरवा तुलसी के नाम से जाना जाता है यह तुलसी परजाती का ही एक पौधा है बहुत सों लोग इसे सफेद दाउना के नाम से जानते हैं इसके दो परजाती होते हैं एक होता है काला दाउना और एक होता है यह सफेद दाउना दोस्तों यह पौधा एक बहुत ही अच्छा आयरवेदी कवसदी है जड़ी बूटी है इसके अंदर बहुत सारे आयरवेदी कौसदी गुल चुपे हैं आज मैं आपको इसी पौधे फाइदे के बारें बताऊंगा कि इस पौधे का कौन सो हिस्सा किस रोग में उप्योग होता है लेकिन फाइदे जानने से पहले दोस्तों इस पौधे को देख लीजिए पहचान लीजिए या पौधा मैदान भूमी में बरसात के बाद अपने आप पैदा होता है इसके पते मिर्च के पतों के जैसे दिखाई देते हैं और इसके जो फूल है वा तुलसी के फूल के तरह दिखाई देते हैं और इसके अंदर खुसवू भी तुलसी के जैसा ही होता है या पौधा करीबन दो फुर्च लेकर तीन फुर्च तक बड़ा से बड़ा होता है पूरे भारत वर्च में आपको घास फूस के तरह उगा हुआ देखने के लिए मिल जाएगा और हां दोस्तों इस पौधे में लगने वाला बीज बहुत ही सक्ति वर्धक बीज होता है और उसे आप खाये भी होँगे कई भार फोलूदा वाले डाल कर देते हैं उसके सब्जा कहेते हैं तो दोस्तों इस पौधे का सब्जा नाम भी है और बहुत से लोग इस पौधे को तूत मलंगा भी कहेते हैं और ग्रामिर छेत में रहने वाले जंगल वासी से बन तुलसी के नाम से जानते हैं तो दोस्तों इस तरह से यह पोधा अलग अलग भासाओं में एक परसिद्ध पोधा है तो आओ चलो अब हम इसके फाइदों के बारे में जाने की कौन सा हिस्सा किस रोग में उपयोग करना ह है तो देखिए दोस्तों सबसे पहला फाइदा तो मैं आपको यह बताता हूं अगर किसी सर में दर्द होता हो तो मात्र इसके पत्तों को नाग द्वारा स्वासन करने से सूंगने से सर का दर्द ठीक हो जाता है वो भी तूरंत तूरंत इतना फाइदे मंद है दोस्तों इस पौधे से निकलने वाला महक और हाँ दोस्तों अगर किसी फोड़ा फुंसी है घाव है तो आप इसके पत्तों को पीश कर घाव फोड़ा फुंसी ठीक हो जाता है और अगर बंद मुगा फोड़ा है तो उसे फोड़ने के लिए आप इस पौधे में निकलने वाला बीज जी स सब्जा कहते हैं उस सब्जा को लाकर थोड़ा से पानी कछीटा मार कर उसे मिलाईये मिलाने के बाद जब उसमें से गोंद जैसा मतलब चिप चिपा पदार्थ उत्पन होने लगे तो उस बीज को आप फोड़े बंद मुह के फोड़े को पर लगा दीजिए तो फोड़ा इतना फाइडे मंद होता है दोस्तो या सब्जा इन्हीं इसका भीज फोड़ा को फोड़ने के लिए अब फिर उसके बाद आप इसके पत्तों को पीष कर उसका रस निकाल कर घी के साथ मिला कर और और करीबन एक चमच घी हो और चमच इसका रस हो और करीबन दो तीन बलता है जिसे सब्जा कहते हैं उसका तासीर बहुत ही ठंडा होता है इसलिए अगर किसी के किटनी में सूजन हो लीवर में सूजन हो या पाचन सक्ती कमजोर हो पेट विकार हो किसी परकार का पेट में विमारी हो पेट के अंदर अलसर हो तो आप इसमें से निकलने आला सुबा उस बीज में मिश्री या सहद मिलाकर सर्वत बनाकर पी जिये तो मैंने पेट से समझ जितने भी बीमारी आपको बताए सभी बीमारी फाइदे मंद साबित होगा और हाँ दोस्तों अगर किसी को पी लिया है तो आप एक गिलास सब्जा का रस बनाएए और करीबन उसमें ती से मल सौप का रस मिलाकर सकर चिनी या सहद मिलाकर सुबा सुबा बासी मुखाली पेट सेवन करते हैं तो पी लिया रोग भी ठीक होता है दोस्तों इसमें से निकलने वाला बीज जिसे सब्जा कहते हैं उसका तासी ठंडा होता है मैंने आपको पहले भी बता है फिर बता रहा हूं अगर कोई पेशेंट है धातू चीरता का मतलब किसी धात गिरता है तो वह भी इसके वीज का सेवन करें सुबा सुबा खाली पेट एक चम्मच इसका बीज और एक चम्मच मिश्री मिला कर सेवन करें और एक गिलाज पानी पीए तो दो तीन दिन के अंदर चार दिन के अंदर उसका धातू रोग ठीक होने लगेगा क्योंकि दोस्तो धातू रोग जो है पेट से संबंधित बीमारियों कोजे से पैदा होता है जैसे किसी को कब्ज हो जाए तो कब्ज में लेट्रिंग करते समय प्रेसर प्रेसर लगता है ताकत लगता है उस दर्मियान किसी किसी को लेट्रिंग के साथ साथ में सीसन नली से धात गिरने लगता है तो ऐसे रोगियों के लिए यह सब्जा बहुत ही फाइदेमंद है दोस्तों कब्ज रोगी भी सब्जा का सर्वत बनाकर सेवन करें उसे भी फाइदा होगा सर्वत बनाने तरीका मैंने आपको पहले बताया फिर बताता हूं एक चम्मच सब्जा को एक गिलास पानी मुराथ को घोल कर रख दीजिए सुबह उस सब्जा को पानी के सहित कोई भी मीठा पदात डालकर आप सेवन कर सकते हैं तो कभ जोग भी ठीक होगा धातू ठीक होगा अगर इस तरीयोंग लिकोरिया रोग है तो उसमें भी आप उपयोग कर सकते हैं इस अगर किसी के चेहरे में पिंपल्स तो आभी इस सब्जा का उपयोग करें सरवत पूरे बदन में खुजली होता हो तो आभी सब्जा का उपयोग कर सकता है सरबत बनाकर दोस्तो आंखों के जलन में इसके पत्ते ले ले ल लिजिए उन पत्तों को रगण कर उसका रषट दो तीन भून निकाली जिए उस रषट में 2 भून 3 भून सहध डाल कर आखों में लगाने से आखों का जलन आखों का लालिमा दूर होता है और हाँ दोस्तों इसके पत्तों को नमक के साथ एक गिलास पानी के साथ पका कर गरारा करने से गले का इंफेक्शन दूर होता है गले का खराज दूर होता है और अगर मुह में छाले है तो मुह के छाले भी ठीक होते हैं इसके पत्तों के काढ़ा के उपयोग से दोस्तों खासीरोग में इस बन तुलसी के चार पांच पत्ते और दो पत्ते अमरूत के और एक दो काली मिरिच और एक चुटकी आजवायन डालकर एक गिलास पानी में पकाए पकाते समय 드OW तीन बार उबाले जब दो-तीन बार उबल जाए तो आप इसमें पुराना गुड काला गुड डाल कर चाय के तरह सेवन कीजिए तो सर्दी खासी कप जुखाब में फाइदे मंद साबित होगा तो दोस्तो इस तरह से एक बहुत ही अच्छा आयरवेदिक अउसदी है चमतकारी जड़ी बूटी है लेकिन लोग जानते नहीं पहिचानते नहीं इसे घास फूस खर पतवार समझते हैं इसका उपयोग नहीं करते हैं और महंगी महंगी दवायों को सेवन करते हैं और अपनी जानकारी लाबदायक हो फाइदे मंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक